अगर मैं कहूं कि यार अपने इंडिन कृकेट टीम अपन अपने में चिकेटर की नामरी वो संजू सेम्सन होंगा। चलो कि यारी जैसा कि संजू सेम्सन आइपेल छेल दे तो रहुत टॉप लिवल पर आइपेल करते आइपेल में उनका कोई मुकाब्ला систем तो फिर से फ्लॉप हो जाते हैं अभी इंडिया में भाई यह डॉमस्टिक मैच लाए दिलूप ट्रॉफिक है जिसमें भाई संजू सेम्शन के टीम इंडिया डी है जिसके कप्तान स्रेस अईयर है तो आज भाई यह संजू सेम्शन जानते हैं मातर पांच रण पर डॉमस्टिक मैच में भाई नए बॉलर के सामने आउट हो गया जब जब संजू सेम्शन को भाई कोई ओडिया चाकोई टीट्वेंटी मैच में इनको पिक नहीं किया जाता तो तब तब संजू सेम्शन की फैंस भाई या ट्रेंड कराने लगते जस्टि पर संजू सेम्शन और रन बनाते हैं यह लोग जहाट परावर यह शरम नहीं आता है यह 13 वजए से मेरा आत्म अत्या करने का टाइम आ गया लाए टीट्वेंटी वर्ड कप में पिक किया गया तो टीट्वेंटी वर्ड कप के भाई यह यह पर 10 मैच में भाई बांगलाद किया था संजू सम्शन जब दूसरे मैच में आने तो भाई फ्लॉप तीसरे मैच में आया तो भाई स्रिलंका की खिलाफ फ्लॉप तो कैसे भाई बीसी यह इनको मोगा देगा यार अब बताओ आप ही लोग खत्म बाई-बाई-बाई-बाई यह बंदा ऐसे परफॉर्म कर जाता है अब एक मेच पहले बता रहा हूँ ऐंडिया डीका दी बोडिस ऐसे का मैच भाई पहले मेच में इंडिया डीग में यार संजू सेंशन को पीक नहीं किया गया था तो फैंस ने वाई सवाल फिर से उठाना शुरू कर दिया संजू सेंशन के फैंस का कहना है कि यार संजू सेंशन जब यार MS-Doni की कप्तानी में खेल रहे था था MS-Doni ने भी उनको पीक नहीं किया जब बिराटकुली की कप्तानी में खेले था तो बिराटकुली ने भी नहीं पिक किया जब सूरिक मर्यादों की कप्तानी में खेले तो सूरिक मर्यादों ने यार संजू सेमसन को नहीं खेला है जब यार यह stress ayya के कप्तानिवी एक नहीं खेले जैसे कि याइड दिलीव ट्रोफ़ी में भाई यह stress ayya की कप्तानिवी यह संजू सम्जन खेल रहे थे संजु सेमसं गाल चाब दोटवर chyba इंडिया टीम मेंAre बीकेट कीपर बहुत तगरी लंबी लगई चले जिस में इसान केसे न भी परफोर्म करके बता दिया इसान किसने भी अरतावरी तोT वह नीं खेल के बता दिया एक संजु सेमसं के विबारीटורה तो संजू सम्सन यार जाके हगी देते हैं, इसान किसन और रिशपन्त को देख लो यार किस तरह ताबरतोर इनिंग भाही दिलिफ ट्रौफीम बंदा खेल रहा है यार बैक टू बैक यार इसान किसन सैंच्णी मार है और संजू समसन के भाई यार दस रन भी नहीं कम्पलीट लगते थे लेकिन और जब यह इंटरनेशनल मैच कहलते हैं तो यह परफॉर्म नहीं करते थे तो मेरों को भाई यह बहुत विकार लगने लगा यार संजू संसनिहार आई पिल में इनकी बैटिंग में बहुत अच्छे तरीके इंज्वाय करता हो लेकिन इंटरनेशनल मैच म बडाबर मौका नहीं मिलते हैं यह एक मैच में परफॉर्म करके बताए क्यों करें पर इनकों मौका मिलेगा यह और परफर्म नहीं करते हैं इनको यार क्या 10-20 इनिंग ही मिल जाके आप रन मारके आओ तब एक मैच प्वेस इनिंग में तो भाई यार कोई बंदा दीपक हुड़ा आके रन मारके चला जाका तो कहां दीपक हुड़ा आप कहां संजू सैंसन भाई बहुत सारे इनिंग मिले या यार ODI में भी मिला यार T20 में मिला यार तब भी इनका मौका यार इनका बल्ला नहीं चला भाई मेन वक्त पे भाई चाहिए साथ अफरिका के T20 स्रीज देख लो यार अपने होम ग्रांड पे हुआ था उसमें भी संजू सैंसन फ्लॉप थे यार एक तम बूरी तरीके से हा गये थे भाई साथ अफरिका में सेंचुली मारा वो डियाई का लेकिन यार जो T20 मैचेज होता है उसमें परफॉर्म ही नहीं करता बनता और T20 मैचेज के लिए वो जाना ही जाता है मैं हेट रही करना संजू सैंसन को फैंस बता देरा वाई जस्टेस पर संजू सैंसन नही पेरा वी नहीं वाते करना फिर संजू सेंसन तो मजाएगा जब यह यारा आइपेल की मैचेज भण FLream घताम हो जाएगो तब करना तब हम लोगोग देखेँ कि हाँ अब नहीं होना चाहिए जार बहुत है अब पक गया और सुंन के जस्रस पूर संजूस सेंसन स्ट्सपोर संजु संपसंट क्या हो गया है इंतर हार्दिक पंडे को यहार ट्रेंड कर रहे हैं यह इंटेन क्रिकेट टीम आ इन्हीं मुलतर लेगा परफॉर्म नहीं कर तब भी आपको परफॉर्म करना होगा तब यार आप खेलोगा नहीं तो एक मैस से यार बाई पूरा करियर खराब हो जाता है बंदा कितना भी बड़ा यार कहें न हो यार खेल गाज आप कमेंट में जरूर बते हैं कि यार आपको कैसे लगते हैं संजू संसर फिर मिलता अगले वीडियो में तब तक ले वीडियो का लाइक चैनल को सब्सक्राइब और सेर जरूर कीजिए यार